कि वेलकम है गाईस सब्सक्राइब वेरी चाहएं venue देते था कि हमारा जो हम क्लावस मेंच कैसे करते ब्लट कैसे इस्यू करते हैं यह फिर समने ब्लट इस्यू करना तो तो आज हम आपके लिए लेकर आई है आटिफिश्य ब्रड्ड क्या होता है अगर हमारे पास ओर एंपल नहीं है। और किसी patient को पैट सब्गेंद की ज़रूरत है तो उसकी जगा आटिफिशल पैक से उसको कर सकते हैं। लेकिन पिस तो अगर हमें आपिशल बेड का पता होगा तो मुझे कर पाएंगे तो गैज आज हम इस वीडियो में देखते हैं कि आपिशल बेड क्या होता है उसकी discovery का फंक्शन क्या है उसके बाद हमारा universal dollar कौन सा है, universal receiver कौन सा है, और Bombay blood group क्या होता है, बहुत बच्चों कुछ यह भी confusion रहती कि Bombay blood group हो positive ही होता है, ऐसा नहीं होता है, आज हम discuss करेंगे इस वोडियो में, कि Bombay blood group क्या होता है, universal donor कौन सा है, receiver कौन सा है, और हमारा जो artificial blood है, वो है क्या एक्चुलि गाइस, तो यह artificial blood जार्शीट है, क्या, artificial blood जार्शीट है, एक ऐसा substitute है, जो हमारे blood का काम आदी टाइम में कर दीता है, जाफिर जो हमारे blood का एक पार्ट है, तो गाइस, जी artificial blood क्या करता है, हमारे, जो हमारे है जो हमारी gases की exchange करते हैं जैसे oxygen देते हैं और carbon dioxide लेते हैं जो ही काम करता है हमारा क्या करता है हमारी बोडी को oxygen देता और carbon dioxide निकाल देता है तो यह क्या है cheapest है हम easily transfuse कर सकते हैं और इसका कोई temperature का वो नहीं होता गाइस अगर हम कहाएं कि जैसे हम pack cell को हम 208 Celsius degree पर स्टोर करते हैं तो इसका कोई ऐसा issue नहीं रहता तो जैसे substitute है तो कभी भी किसी भी रोबार्टर में बनाया जा सकता है लेकिन अगर अच्छी टकनीक और with high authority doctors तो गाइस बात करते हैं जो हमारा artificial हमारे जो लंग्स है जिसे जहां पर हमें oxygen चाहिए होता है जा किड्नी फिलीर है जब कोई hemorrhage है जा फिर कोई anemia है तो यहां पर हमारे oxygen की लोड होती है तो जी oxygen की कमे को पूरा करता है और second one है हमारा per fluorine carbon पर fluorine carbon क्या है हमारा जो हमारा carbon dioxide को बाहर निकालते है यह हमारे द यह हमारा इसको ऐसे फ्लोरो सोल डीट 20 के नाम से जाना जाता है और मैनुफेक्ट्र किया था Green Cross of Japan में कब जे कब मैनुफेक्ट्र किया गया था सबसे पहले इसके टेस्टिंग होई थी का नाइंटीन सेवंटीन में टेस्टिंग होने के बाद इसको अप्रूव किया गया था Food and Drug Administration in 1989 में FDA1 इसको अपरोव किया था कि जो आपने सब्सेट्ट्यूट्यूट्व बनाया है पी और भी सी का चैसल का जीजो सब्सेट्यूट्यूट्यट्यूद्य का जी आप इसको मार्केट में भेज सकते हो जा फिर इसको ट्रांस्फूजिट्स को दे सकते हो इसी हो सकती है guys तो यह था हमारा artificial bed जा हम बनाते हैं जा फिर आजकल market में आ चुका है guys जो easily हम buy कर सकते हैं और इसको transfusion के लिए pre-hospital की ज़रूरत नहीं पड़ती हम किसी cleaner जा फिर किसी higher doctor के passfuse की transfusion उसके थूरू हो सकती है guys तो उसके बाद हम guys बात करते हैं हमारा universal donor की universal donor हमारा कौन सा है universal donor हमारा O negative है guys O negative universal donor क्यों है जा फिर O positive क्यों है guys तो हम बात कर लेते हैं O negative हमारा इसलिए universal donor है क्योंकि उसके surface वे कोई भी antigen नहीं होता तो जह easily हार एक को जो donate है easily कर सकते guys उसके बाद जो हमारा universal sever है guys this is the AB positive AB positive universal sever क्यों है guys क्योंकि इसके serum में कोई antibodies present नहीं होती ना A ना B ना फिर RH कोई antibodies present नहीं होती that's why जो हमारा जो AB positive universal sever है उसके बाद guys हमारा third one है Bombay blood group क्या है guys सबसे पहले जो Bombay blood group क्या है Bombay में discovered हुआ थे इसके थ्रू डिसकवर किया गया था डॉक्तर वाई एम बिंडे in 1952 के थ्रू जे डिसकवर किया गया था तो Bombay में discovered हुआ था इसका ना Bombay blood group पड़ गया तो अब इसमें funda क्या है Bombay blood group क्या जाता है इसे Bombay blood group भी कहा जाता है guys क्योंकि इसके जो surface होता है और सीरम में भी ही होती है इस एंटीजन और antibody की वज़ा से इसे Bombay blood group कहा जाता है और जी बहुत ही rare है guys most properly जे हमारे इंडियन में ही पाया जाता है और जे हमारा किसी दसाजार के बीचे एक परसंगा हमारा Bombay blood group होता है मतलब कि कि बहुत ही ज्यादा rare blood group है guys तो जहें थे हमारे आज के त्रीम चार्ट टॉपिक जो हमने discuss की है अगर इनों में आपको भी confusion लगी और मेरे को comment box में message कर सकते हो guys so thank you very much बताना मेरे को video कैसे लगी और प्लीज like and share तो बाकी की जो a to z knowledge आपको description link में में मिल जाएगे आप description link में भी देख सकते हो guys कि artificial bet के substitute जाकर बॉंबर वर जाकर युनिवर्सल डोनर सीवर यह सब आप मेरे description box में जाकर देख सकते हो guys so thank you guys thank you very much next में लेंगे नेव वीडियो के साथ thank you guys thank you